तो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे E C S T ten Krefeld series के जो LEM और KCC के बीच में जो ये मैच होने वाला है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ। कौन से प्लेयर आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए नजर आएंगे, कौन से प्लेयर आपको फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नजर आएंगे, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर आपको कंप्लीट इस मैच के अंदर दो ओवर तक बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे दोस्तों, और किसे इस मैच के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए लेना सबसे बेस्ट रहेगा। तो सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर प्रोवाइड करूंगा, तो एक बार इस वीडियो को अंत तक ज़रूर वॉच करना ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट जानकारी है इस मैच से रिलेटेड आपको मिल पाए और आप इस मैच के अंदर बेहतर से बेहतर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की team बना पाएँ। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट ज़रूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूँगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारी मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया stats पसंद आता है तो इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना, आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है दोस्तों, तो लाइक करके हमें सपोर्ट ज़रूर करें। और सबसे ज़रूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को एक बार ज्वाइन कर लें। देखो यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे दोस्तों हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना ज़रूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद आपको फाइनल team यहीं पे मिलेगा। अगर कोई भी चेंजेस होता है हमारी team में, कोई भी अगर बदलाव आता है तो आपको फाइनल team यहाँ पे शेयर कर दिया जाएगा लाइनअप के बाद। तो इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट में मैंने लिंक आपको शेयर कर दिया है, आप दोस्तों यहाँ पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं, तो एक बार ज्वाइन ज़रूर कर लेना। तो चलिए ग्राउंड रिपोर्ट से शुरुआत करते हैं दोस्तों। ये सबसे पहले जो है बाय इंडियन क्रिकेट ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा, क्रेफील्ड में ये मुकाबला रहने वाला है दोस्तों। ये सीरीज के सारे मैचेस इसी ग्राउंड पे हो रहे हैं। टाइमिंग की बात करते हैं तो वही टाइमिंग रहेगा, पहला मैच बारह बजे और दूसरा मैच दो बजे दो बजे आपको दोपहर को देखने को मिलने वाला है। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं दोस्तों, ये जो ग्राउंड रहने वाला है दोस्तों, अभी तक जिस प्रकार मैचेस हुए हैं सौ रन के आसपास एक एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पे देखने को आपको मिलने वाला है दोस्तों। अभी तक देखोगे तो 34 मैचेस हो चुके हैं इस सीरीज के, जहां पे 13 मैचेस फर्स्ट बैटिंग team ने विन करा है और दोस्तों चेजिंग करते हुए 19 मैचेस यहां पे सेकंड बैटिंग team चेजिंग करते हुए जीतते हुए आ रहे हैं। तो ध्यान रखना दोस्तों, ये अभी तक खेले गए इस सीरीज के इस ग्राउंड पे सारे रिकॉर्ड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। चलिए सबसे पहले बात करेंगे LEM के team के बारे में। तो L E L E M की जो team है भाइयों, अभी तक जिस प्रकार मैचेस हुआ है, LEM की team जो यहाँ पे team के ओपन करते हुए नजर आएंगे दोस्तों। यहाँ पे देखो अभी तक चार मैचेस इन्होंने खेला है, दो मैच जीता है और दो मैच लॉस किया है। सबसे पहले आप team का रिपोर्ट देख लो। सेम अगर आप देखते हैं केसीसी की team के बारे में तो इन्होंने भी दो मैच जीता है और दो मैच लॉस करते हुए आए हैं। team के जो ओपन करेंगे LEM की team की तरफ से रिजवान बाबर जो team के राइट हैंड बैटिंग करेंगे प्लस लेग स्पिनर है। फर्स्ट मैच के अंदर ओपन करते हुए तीस रन स्कोर करा था, इसमें सोलह रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले थे। फिर यहाँ पे थर्टी सिक्स रन, फिर तेरह रन बनाए थे, इसमें उन्नीस रन खर्च किया था लेकिन कोई विकेट नहीं निकाल पाया था। फिर ग्यारह रन बना के एक विकेट निकाला। दोस्तों ये जो प्लेयर है ना team के ओपन करेंगे प्लस आपको गेंदबाजी भी करते हुए नजर आएंगे। बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, आपको team के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे तो इनको अपनी team के अंदर आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना, अच्छा प्लेयर है। बाकी मुदस्सर इकबाल team के फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे। ये पहले मैच के अंदर ग्यारह रन स्कोर करा था, यहाँ पे सोलह रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले थे। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहे थे सेकंड मैच में, फिर जीरो रन, फिर यहाँ पे दोस्तों एक विकेट निकाले हैं। दोस्तों ये जो प्लेयर है team के फर्स्ट राउंड पे बैटिंग के साथ साथ आपको दो ओवर तक बॉलिंग भी करते हुए नजर आएंगे और इनको अपने team के अंदर आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है और team के आपको दोस्तों बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे। अजीज़ भट्टी की बात करते हैं, team के कैप्टन है, थर्ड डाउन पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर अट्ठारह रन स्कोर करा था, फिर दो रन प्लस एक विकेट, फिर दोस्तों यहाँ पे बारह रन स्कोर करा था और लास्ट मैच के अंदर थर्टी फोर रन बनाए हुए हैं। दोस्तों इनका भी बैटिंग अगर आप देखते हैं तो काफ़ी बढ़िया है और लास्ट मैच के अंदर बढ़िया पारी खेला था, थर्टी फोर रन का स्कोर इन्होंने करा था लास्ट मैच के अंदर। हसन अली team के चार नंबर पे खेलते हैं, पहले मैच के अंदर दो रन, दूसरे मैच के अंदर चार रन स्कोर करा है। team के दोस्तों चार नंबर पे ये बैटिंग करने के लिए आएंगे, इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं, इनका रिकॉर्ड उतना बेटर है नहीं, बैटिंग ऑर्डर भी काफ़ी ज़्यादा नीचे है। बाकी कृष्ण की बात करते हैं, कृष्ण राजेंद्रन जो कि team के विकेट कीपिंग में नजर आएंगे दोस्तों और राइट हैंड बैटिंग करेंगे। पहले मैच के अंदर आठ रन, फिर एक रन, फिर आठ रन। सेकेंड डाउन पे खेलेंगे, इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। बाकी दलजीत सिंह जो कि दोस्तों पहले मैच के अंदर बीस रन खर्च करते हुए एक विकेट निकाले थे, फिर चार रन प्लस एक विकेट, फिर दो रन बनाए थे, इसमें कोई विकेट नहीं मिला, फिर तीन रन बनाए थे, इसमें भी कोई विकेट नहीं मिला है। लेकिन ये जो खिलाड़ी है ये चार नंबर पे बैटिंग के साथ साथ आपको दो ओवर तक कंफर्म गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों, और तो इनको अपने team के अंदर आप ज़रूर ट्राई करना। साफिर रहमान ये राइट आर्म फास्टर गेंदबाज है, पहले मैच के अंदर चौदह रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला, फिर पाँच रन, फिर यहाँ पे छः रन। इनका रिकॉर्ड भी उतना बेटर नहीं है तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं, हालांकि राइट आर्म फास्टर गेंदबाज है लेकिन अभी तक बॉलिंग से फ्लॉप रहे हैं। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे बलंगलिस के बारे में। दोस्तों ये पहले मैच के अंदर सेकेंड डाउन पे खेलते हुए ये जो प्लेयर है पहले मैच के अंदर दो रन बनाए थी, एक विकेट निकाला था, फिर दस रन प्लस एक विकेट, फिर तेईस रन प्लस एक विकेट। हालांकि लास्ट मैच के अंदर देखेंगे तो आप बैटिंग और बॉलिंग दोनों से ये फ्लॉप रहा है, आप देख सकते हैं। ये सेकेंड डाउन पे बैटिंग के साथ साथ आपको गेंदबाजी भी करते हुए देखेंगे तो इनको जरूर से ज़रूर ट्राई करना।
बाकी बात करेंगे दोस्तों थुसिता के बारे में। दोस्तों ये जो प्लेयर है थुसिता, जो कि पहले मैच के अंदर तेरह रन खर्च किए थे लेकिन कोई विकेट नहीं मिला, फिर बैटिंग और बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहा, फिर एक रन प्लस एक विकेट, फिर आठ रन प्लस एक विकेट निकाले थे। बाकी रोमल की बात करते हैं दोस्तों, ओपन करेंगे पहले मैच के अंदर थर्टी फोर रन, फिर छः रन, फिर यहाँ पे छः रन प्लस एक विकेट, फिर बैटिंग और बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहा है। फिर नवजोत सिंह ये एक एक ओवर की गेंदबाजी करा था, नौ रन खर्च किए थे लेकिन कोई विकेट नहीं मिला था। अक्षय गुप्ता ये आठ नंबर पे बैटिंग करते हुए पहले मैच के अंदर thirty two forty two run score करा था, फिर यहाँ पे सत्रह रन बनाए दोस्तों। team का ये थोड़ा लेट बैटिंग करते हैं लेकिन बल्लेबाजी अगर इनका देखेंगे तो बहुत मजबूत है। अंकित तोमर पहले मैच के अंदर चार रन प्लस तीन विकेट और लास्ट मैच के अंदर हालांकि फ्लॉप रहे थे, लेकिन गेंदबाजी ये भी दो ओवर तक आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो ये जो है ना ये LEM का रिकॉर्ड है भाइयों, और LEM का जो बैटिंग ऑर्डर आप देख रहे हैं ऑलमोस्ट आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिलने वाला है। लेकिन वहीं KCC का रिकॉर्ड आप देख लें एक बार, इरफान अहमद जो कि team के कैप्टनसी का रोल करेंगे, ये राइट हैंड बैटिंग करते हैं। पहले मैच के अंदर जीरो रन, फिर यहाँ पे तेईस रन, यहाँ पे बॉलिंग से फ्लॉप रहा था लेकिन तेरह रन और लास्ट मैच के अंदर देखोगे तो तीन रन स्कोर करा है। team के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है और ये आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। शशंका की बात करते हैं दोस्तों, ये team के ओपन करेंगे पहले मैच के अंदर एक रन, फिर बारह रन, फिर यहाँ पे थर्टी टू रन प्लस एक विकेट, फिर सत्रह रन प्लस यहाँ पे दो विकेट निकाले। दोस्तों ये प्लेयर काफ़ी मजबूत है जो team के ओपन तो करेंगे ही, साथ ही साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे, इनको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। मानव पनीर की बात करते हैं दोस्तों, ये प्लेयर जो है मानव पनवार जो कि पहले मैच के अंदर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए तीन रन बनाए थे, फिर नौ रन बनाए थे, इसमें सत्रह रन खर्च किया था लेकिन कोई विकेट निकाल पाए थे, फिर छः रन, फिर थर्टी सेवन रन स्कोर कराया। दोस्तों ये भी team का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है। अमेय देशपांडे जो कि दोस्तों सेकंड राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर ग्यारह रन, फिर यहाँ पे बारह रन, फिर यहाँ पे इक्कीस रन और लास्ट मैच के अंदर सोलह रन स्कोर करा है। ये भी team के सेकंड डाउन का बैट्समैन है और आपको सेकंड डाउन बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। चार मैच के अंदर आप रिकॉर्ड देख सकते हैं इनका। वहीं असमन की बात की जाए, असमन जडरन जो कि दोस्तों थर्ड डाउन पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर एक रन, इसमें अट्ठारह रन खर्च किए थे लेकिन कोई विकेट नहीं मिला था। फिर चार रन बनाए थे, इसमें कोई विकेट नहीं मिला, फिर थर्टी एट रन प्लस दो विकेट, फिर दो रन और लास्ट मैच के अंदर फ्लॉप रहे थे। लेकिन ये तीन नंबर पे बैटिंग के साथ साथ दोस्तों आपको गेंदबाजी भी करते हुए दिख जाएंगे, राइट आर्म फर्स्ट गेंदबाज है, प्लस आपको मिडिल ऑर्डर पे बैटिंग भी करते हुए दिखेंगे। इनको ज़रूर ट्राई करना, ये भी बहुत बढ़िया प्लेयर है, ठीक है। वहीं अगर आप देखते हैं दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट प्लेयर के बारे में, ये दोस्तों ये जो प्लेयर है ये भी आपको team के टॉप ऑर्डर पे खेलते हुए नजर आएंगे। यहाँ पे दौराक शेखर जो कि चार नंबर पर हालांकि खेल रहे हैं लेकिन अभी तक फ्लॉप रहे थे, आप इनको चाहे तो ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी सरफुल्ला सजाद की बात किया जाए, ये पहले मैच के अंदर जीरो रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला, फिर ग्यारह रन प्लस एक विकेट, फिर दो विकेट और लास्ट मैच के अंदर बॉलिंग से फ्लॉप रहे, लेकिन पाँच नंबर पर बैटिंग के साथ साथ ये भी दो ओवर गेंदबाजी करेंगे। बाकी यहाँ पे अरमान सलीम की बात किया जाए दोस्तों, पहले मैच के अंदर पाँच रन कोई विकेट नहीं मिला, फिर एक रन प्लस दो विकेट। प्रमोद शर्मा जो कि यहाँ पे छः नंबर पे खेलेंगे, चार रन स्कोर करा था, आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। सुमित और यहाँ पे कृष्णा, इन दोनों को ड्रॉप करना है, इन दोनों का भी रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। अक्षय दानी की बात करेंगे दोस्तों, फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर नौ रन प्लस एक विकेट, फिर बैटिंग से फ्लॉप था लेकिन बॉलिंग से दो विकेट निकाले हैं, तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हैं। देख सकते हैं अभी तक दो ही मैचेस खेला है लेकिन बढ़िया टाइमिंग पे बैटिंग करने के लिए भी आते हैं और गेंदबाजी भी करते हैं।
बाकी आशीष मक्कर की बात करेंगे दोस्तों, पाँच नंबर पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर जीरो रन बनाए थे प्लस दो विकेट, फिर बैटिंग और बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहा था। ये जो खिलाड़ी है ये पाँच नंबर पे बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे, तो इनको भी अपने team के अंदर आपको ज़रूर ट्राई करना है। तो ये रिकॉर्ड है LEM और KCC का, ठीक है, और ऑलमोस्ट आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिलेगा जो आप देख रहे हैं। इसमें से आपको जो भी बैटर लग रहा है प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर को देखते हुए, stats को फॉलो करते हुए आप अपने team के अंदर प्लेयर्स को आसानी से ले सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए एक team बना के रखा है बिफोर लाइनअप, एक डेमो team, तो चलिए अब उस team की ओर आगे बढ़ते हैं। शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। ए धानी को मैं ट्राई करूंगा KCC के team के तरफ से, ये team के टॉप ऑर्डर पे खेलने के लिए आएंगे। मैंने पहले कहा था कि team के ओपन करने के लिए आते हैं, बढ़िया प्लेयर है, तो इनको मैं अपने team के अंदर ट्राई करूंगा। अगर आप चाहें तो राजेंद्रन को आप ग्रैंड लीग के अंदर आप ले सकते हैं। बाकी बैटिंग में मैंने तीन बैट्समैन को ले रखा है, जिसमें से LEM के team की तरफ से दोनों बैट्समैन बेस्ट है। एम पनवार को मैं ट्राई करूँगा। ये तीन बैट्समैन आपके team में होना मस्ट है। बाकी का रिकॉर्ड उतना बेटर है नहीं, तो आप अवॉइड कर सकते हैं। ए गुप्ता को आप ग्रैंड लीग के अंदर आप ट्राई कर सकते हैं आज के मैच के अंदर। ऑलराउंडर में दोस्तों मैंने चार ऑलराउंडर को ले रखा है, एम इकबाल, ए भट्टी और यहाँ पे ए डास पांडे, और एक खिलाड़ी यहाँ पे दोस्तों एस संका को मैंने ले रखा है। ये चारों के चारों जो ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर है ना, ये बहुत बेस्ट रहेंगे, जो बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे। अब रहा दोस्तों बॉलिंग की बात, तो मैंने यहाँ पे दोस्तों तीन बॉलर को ले रखा है, जिसमें से आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन बॉलर में से KCC के team की तरफ से दोस्तों मैंने यहाँ पे दो गेंदबाज को ले रखा है, जो कंप्लीट दो दो बार बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। और यहाँ पे LEM के team की तरफ से ये भी team के दो ओवर तक गेंदबाजी करेंगे। अगर आप चाहें तो इनके साथ भी जा सकते हैं, ये भी दो ओवर तक कंप्लीट बॉलिंग करते हुए आपको दिख जाएंगे। अब रहा दोस्तों कैप्टनसी की बात, तो कैप्टनसी के लिए दोस्तों यहाँ पे आर बाबर को मैं ट्राई करूँगा कैप्टनसी के लिए, और वाइस कैप्टनसी के लिए शंका के साथ मैं जाने वाला हूँ। ये मेरे साइड से team है दोस्तों, इसमें अगर आपको कोई बदलाव करना है एक दो प्लेयर तो अपने साइड से आप चेंज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिला होगा, तो वीडियो को लाइक और चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। बाकी thanks for watching.